सो हाय asiatelecom के सब्सक्राइबर, कैसे आप सभी लोग? यार दोस्तों, एक वीवो के हैंडसेटों में सबसे ज़्यादा लोग फंसते हैं कि सर वीवो के हैंडसेट आते हैं और टेम्परेचर का error नहीं बनता। अगर आपने मेरा ये वीडियो नहीं देखा है तो आप ये वाला वीडियो देख लो, बहुत डिटेलिंग में है। मैंने भी ये वीडियो बनाया था, इसको मैंने वर्ल्ड फर्स्ट वीडियो बोला क्योंकि इस अभी तक यूट्यूब के अंदर सिर्फ एक मोबाइल को रिपेयर करके बता रहे हैं कि ये रजिस्टर बदल देना, ये ऐसा कर देना, वो, बट अभी तक सर्किट को एक्सप्लेन कोई नहीं कर रहा है। सो मैं चाहूँगा कि पढ़ाऊँ इस तरह से कि आप सर्किट को समझ के आप किसी भी मोबाइल को बना सके, और यही रिपेयरिंग का पार्ट होता है। यहाँ दस हज़ार अलग अलग मोबाइलों को ट्रेस करना या उसको सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक कंप्लीट सर्किट अगर हम सीखते हैं तो उससे हम बाकी सर्किट को बना सकते हैं। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो वीवो के हैंडसेट होने वाले हैं, जिसमें टेम्परेचर error सबसे ज़्यादा आता है। आइए सबसे पहले उसका सर्किट समझते हैं कि क्यों ऐसा होता है। और जनरली अपना आधे से ज़्यादा लोग जो टाइम खर्च करते हैं दोस्तों, वो अपना टाइम खर्च करते हैं यहाँ पर बैटरी करेक्टर पे। वीवो के हैंडसेटों में, खास तौर पे मीडियाटेक के आईसीओ में, आप मीडियाटेक के आईसीओ में यहाँ पर आप बैटरी करेक्टर में जब लाइनों ट्रेस करते हैं, ज़बरदस्ती के कुछ भी जंपर लगा देंगे या ज़बरदस्ती की लाइनों को चेक करेंगे, CPU तक रिवॉल्व कर देते हैं, बट उसके बाद उनका टेम्परेचर error नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि सर्किट का नॉलेज नहीं है। जैसे कि मैंने बोला, इस वीडियो को अगर नहीं देखा, देख लो, इससे भी बहुत नॉलेज मिलेगा। ये मैंने एक पर्टिकुलर मॉडल बनाया था और V Y V Y eighty one ये वाला भी जो है हम बना रहे हैं वीवो का वी फिफ्टीन। सो इसका कोई स्कीमेटिक नहीं है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी ऐसा कोई डाटा सीट नहीं है। तो किस तरीके से without schematic, without data sheet हम किसी फ़ोन के सर्किट को कैसे जानें, ये भी वीडियो के कंटेंट रहने वाला है। और ये वीडियो का रहने वाला कंटेंट कि वीवो के टेम्परेचर आखिर भाई जाते किधर हैं और किस तरीके से बनाए जाते हैं, उसको पहले समझाने के लिए मैं आपको टेम्परेचर error जो बताऊं वो बेसिकली होता क्या है। देखो दोस्तों, टेम्परेचर error फ़ोनों के अंदर एक तरह से दो प्रकार से आता है, ठीक है। अगर हम बात करें, एक जो हमारे बोर्ड में लगे हुए एनटीसी होते हैं, एनटीसी जिसको हम बोलते हैं नेगेटिव थर्मिस्टर कोएफिशिएंट, और दूसरा जो हमारी बैटरी के अंदर एक एनटीसी लगा होता है, तो बैटरी के वो उस एनटीसी को, क्योंकि बेसिकली एक एनटीसी हमारा कहाँ लगा है, ये सारे हमारे बोर्ड में लगे हैं दोस्तों, हमारे मेन बोर्ड में, कहीं पे भी हो सकते हैं, सब बोर्डों में ये सारे। पर दूसरा हमारा लगा होता है बैटरी के अंदर, ठीक है, बैटरी के अंदर हमारा, और बैटरी के कौन से बीएमएस सर्किट में, तो बैटरी के बीएमएस सर्किट के अंदर जो एनटीसी होता है, उसी एनटीसी को सप्लाई देने के लिए जो सर्किट बनाया जाता है, इसलिए उसमें बैटरी करेक्टर पे एक सप्लाई होती है, जिस सप्लाई का नाम होता है, हम उसको कैसे समझते हैं, बैट थर्म, या हम मीडियाटेक के अंदर उसको समझते हैं हम बैट ऑन।
ये सारी कोडिंग है। हम मीडियाटेक के अंदर उसको बैट ऑन समझते हैं, क्वालकॉम के अंदर उसको बैट थर्म समझते हैं। इस तरीके से इसकी सप्लाईयों का नाम होता है। अगर ये सप्लाई हमें मिलती है, सो अगर टेम्परेचर का error आ रहा है तो सबसे पहले हम ऑब्वियस है कि बैटरी के एनटीसी को ही चेक करेंगे, ठीक है। और अगर जैसे कि सैमसंग के अंदर अगर हम बात करें, ज़्यादातर जो टेम्परेचर error आते हैं या जिस मॉडल में जहां बैटरी के अंदर एनटीसी नहीं दिया है, तो वो एनटीसी जब बैटरी में नहीं है, समझना मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूँ, जब एनटीसी बैटरी के अंदर नहीं है तो बैटरी के बाहर होगा, और बैटरी के बाहर केवल क्या है, बोर्ड। तो या तो एनटीसी आपका मेन बोर्ड में होगा और या तो एनटीसी आपका सब बोर्ड में होगा एग्जैक्टली। तो यही मैंने आपको बताने के लिए ये सर्किट बताया है। अब ज़रूरी नहीं है कि एक एनटीसी को बेसिकली डिवाइडर सर्किट के द्वारा बनाया जाए बनाया जाए। तो सबसे पहले अब मैं आपको थोड़ा सा सेकंड पेज में लेके जाता हूँ। पहले इसको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये सर्किट होते क्या हैं। देखो, जैसे मान लीजिए एक पीएफओ है, पीएफओ के पास में आपने देखा होगा एक एनटीसी लगा हुआ होता है जनरली, है ना। नहीं जानते हैं तो ऑब्वियस है कि आपको शुरू से पढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये एक कॉमन चीज़ें होती हैं, ठीक है। अब जैसे इस एनटीसी को फॉर एग्जांपल यहाँ पर मेन पावर से जोड़ा गया है, तो किस तरह से जोड़ा जाएंगे, तो इस एनटीसी को मेन पावर से जोड़ने के लिए बेसिकली इस तरह का सर्किट बनता है, जिसके अंदर एक डिवाइडर सर्किट बन जाता है, जिसमें ये एनटीसी एक R2, ये R1 और ये जो बीच वाला पॉइंट होता है दोस्तों, ये आपका होता है वी आउट, जो बेसिकली आपका एनटीसी, जिसको हम यहाँ पे एनटीसी लाइन बोलते हैं। तो ये पावर के अंदर भी होता है, कुछ मोबाइलों में CPU के अंदर जाता है, तो ये हमें समझना पड़ता है CPU वाइज। ये आप प्रॉपर क्लास में जाके आप कहीं पे भी जाएंगे वहाँ समझेंगे, अगर वो समझा पाए तो। तो एनटीसी एन और इसको वोल्टेज देने के लिए अलग से लाइन होती है, जिसको कभी वी आई ओ वन पॉइंट एट मिलता है या कभी कोई दूसरी लाइन, मतलब एक पुल अप सर्किट। सो आप देखो तो बेसिकली एक डिवाइडर लगा है जिसमें आर वन को वोल्टेज दिया जा रहा है आर टू पे, और इसके डिवाइडर का जो कैलकुलेशन होता है वो कैलकुलेशन के हिसाब से आईसी यहाँ पर कुछ वोल्टेज सेंस करती है, जैसे पॉइंट नाइन, पॉइंट सेवन। जब ये वोल्टेज यहाँ इसको मिलते हैं तो सर्किट को लगता है कि सब ओके है। जब इसको ये वोल्टेज नहीं मिलते हैं तो सर्किट को लगता है कि मामला गड़बड़ है और वो आपको टेम्परेचर का error दे देता है। कुछ इस तरीके से आपका कुछ इस तरीके से आपका बेसिकली टेम्परेचर का सर्किट काम करता है। सेम बैटरी में कैसा होता है, बैटरी के अंदर जो बीएमएस सर्किट होता है दोस्तों, उस बीएमएस सर्किट में भी आप एक फोटो देख रहे होंगे, उस बीएमएस सर्किट में भी आपको एक एनटीसी देखने को मिलेगा जिसकी वैल्यू हंड्रेड के या कोई भी थर्टी थ्री के या फिफ्टी फाइव या कुछ भी एक ऐसी के आपको मिल सकती है। इस एनटीसी को बेसिकली जोड़ दिया जाता है आपके बैट थर्म सप्लाई से, और इस बैट थर्म के साथ में एक pull up circuit, pull up resistor लगाया जाता है जिस पर टू पॉइंट एट वोल्ट आते हैं, और बीच में जो सर्किट डाला जाता है वो डाला जाता है बैट थर्म।
और अब जैसे ही आप बैटरी लगाते हो ये दोनों ही एक साथ मिल जाते हैं। आर वन आपका और इसके बीच में एक सेंस रजिस्टर होता है जिसका ज़्यादा कोई लेना देना नहीं होता है, हम उसको चाहें तो जंपर भी मार सकते हैं, बट बहुत कुछ कुछ CPU के साथ, हर CPU के साथ नहीं। तो अभी अब जैसे हमने फॉर एग्जांपल ये जनरली वन के के रजिस्टर्स होते हैं, अभी कैसा है जैसे हमने फ़ोन ऑन किया, चार्जर लगाया, तो ये वो 2.8 वोल्टेज तो यहाँ पर आ जाएगा, पर जैसे ही आप बैटरी लगाओगे तो ये आपका एक are to connect होगा, ये आपका आर वन है और इसके बीच में आपका डिवाइडर सर्किट बन रहा है जो कि बैट थर्म को आपको एक सेंस वोल्टेज 1.1, 0.9 कुछ भी जो उसके कैलकुलेशन के हिसाब से वो वोल्टेज दे देगा। अब जरूरी नहीं है कि कैलकुलेशन एकदम प्रॉपर ही हो। क्या हम उस कैलकुलेशन का पता लगा सकते हैं, क्या हम ये बता सकते हैं कि वो कैलकुलेशन होनी कितनी चाहिए? बहुत ईजिली है, ईजी तरीके हैं जिसको हम आगे कभी भविष्य में समझेंगे या आप कभी क्लास में आएंगे या आप कहीं पे भी जाएंगे प्रॉपर तरीके से आप पढ़ेंगे। सो, इस तरीके से हमारे कुछ सर्किट और बैट थर्म के सर्किट काम करते हैं। अब आपको चैप्टर थ्री में ले जाना की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखो कुछ मोबाइल जैसे शाओमी के हो गए या आपके टेक्नो हो गए, इन्फिनिक्स, कुछ भी मोबाइल अगर हम ले लें, उसमें बेसिकली आपको पता है बैटरी के अंदर चार टर्मिनल्स होते हैं, होते ये आठ है पर ये एंटी क्लॉकवाइज है, आपके जिग जैग जैसे कनेक्ट होते हैं आपस में। फॉर एग्जाम्पल ये कनेक्टेड है, this is this one is ground and this one is your B bat. So एक आपका हो गया ID and the next one is your N T C. या तो एन टी सी कह लो, या तो इसको कह लो बैट ऑन, या तो इसको कह लो bat therm, is all depend CPU is coming with this circuit. Okay, so अब आईडी से तो आपका टेम्परेचर का error आने से तो रहा नहीं, अब आपका टेम्परेचर आना है एनटीसी। बट अभी जिस मोबाइल के अंदर ये लाइन ही ना हो तो उधर आप क्या चेक करोगे? यही बताने के लिए मैंने आपको इस वीडियो को बताया ताकि बहुत डिटेलिंग के साथ आपको ये मिल सके। देखो दोस्तों, हर एक मॉडल को काम नहीं करना है। यूट्यूब जो देखते हैं और जो क्लासेस ज्वाइन नहीं करते हैं और जो ये सोचते हैं कि ये काम तो मैं देख कर ही सीख लूँगा, भाई दुकानदार लोग, भाई तुम लोग देख कर, तो वो क्या करते हैं, हर फ़ोन की रिपेयरिंग सीखनी पड़ती है किस फ़ोन में क्या है, क्योंकि उनको सर्किट का पूरा एक बेहतर नॉलेज नहीं होता। पर जो सर्किट का नॉलेज लेकर आते हैं और जो जनरली सीख कर आते हैं वो बेसिकली उनको स्कीमेटिक खोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, उनको हार्डवेयर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि वो फिर अपने ही सर्किट से उनको पता है कि ये सर्किट कैसे काम करता है, मुझे यहाँ कैसे बनाना है। सो ये आप समझ सकते हैं। अब जैसे कि वीवो के हैंडसेटों में, वीवो के एम टी के के हैंडसेटों में आपको ये एन टी सी की लाइन नहीं होती है, जनरली एक सिंगल लाइन होती है। मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पर हमने वीवो का वी फिफ्टीन तो खोल के रखा हुआ ही है, ये आप देख रहे हो। हमने इसका चार्जर डाटा खोला, ठीक है। चार्जर डाटा खोलने के बाद हमें इसका जो चार्जिंग के जुड़ी हुई सारी सप्लाई है वो मिलती है, जिसके अंदर इसकी आईडी और टेम्परेचर की लाइन भी होती है। एनटीसी नहीं होती है, टेम्परेचर की लाइन होती है। अब जैसे कि आप पहले यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आईडी, बट यहाँ पर आपको देखो बैट आईडी एडीसी, खैर ये क्या है अलग है, D plus D minus V charge, ठीक है। तो बट आपको ये सर्किट देखने को नहीं मिलेगा, आपको बैट ऑन आप नोटिस करोगे, ये देखिए, तो आप नोटिस करें कि आपने यहाँ पर जब बैटरी करेक्टर पे आप इसको देखोगे तो बैटरी करेक्टर पे आपको यहाँ पर सिर्फ एक सिंगल सर्किट, क्यों? क्योंकि इस, अच्छा ये भी यार समझने की बात है, क्यों भैया क्यों ये एनटीसी क्यों नहीं हो सकता, ये आईडी क्यों है? क्योंकि दोस्तों मीडियाटेक के अंदर मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे फ़ोनों में ऐसा है कि CPU में नहीं जाते, हाँ जाते हैं। आईडी मीडियाटेक के अंदर तो CPU में जाता ही जाता है, थर्म भी कुछ नए लेटेस्ट 5G के अंदर CPU में ही जाते हैं। ये आपको चेक करना पड़ेगा, आपको उसके सर्किट के अंदर जाना पड़ेगा। सिर्फ 4G 4G नहीं, 4G पढ़ने के बाद 5G पढ़ना भी ज़रूरी है। इसलिए हमने अपने स्टूडेंट के लिए 5G अपडेटेड कोर्स बनाया है। तो जो हमारे पुराने स्टूडेंट हैं जो बहुत अच्छा 4G पे काम कर रहे हैं, वो हमारे एमडी सर को कॉल करके उस कोर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसमें मैंने अपनी फ़ीस ज़ीरो कर दी है और जो बहुत ही मतलब सिस्टम का जो चार्ज है जो मुझे देना पड़ रहा है बस वो वो देंगे, वो 500 हज़ार कुछ भी हो सकता है। तो उससे वो अपने 5G का अपडेटेड कोर्स ले सकते हैं, जिसकी फ़ीस मैंने पच्चीस हज़ार रखी है और वो बिल्कुल फ्री है मेरी तरफ से मेरे सारे स्टूडेंट को जो मेरे से पढ़ चुके हैं। तो वो एमडी सर से आप बात कर सकते हैं। आप देखिए, आप यहाँ से यही यही फ़ायदा है asiatelecom का दोस्तों, क्योंकि मुझे उनको अपडेट करना है। मैंने उनसे वादा किया है कि मैं उनको अपडेट करूंगा भविष्य को लेकर, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर ये इन्होंने इस आईडी की लाइन को बैटरी आईडी एडीसी का नाम दिया है। एडीसी मतलब analogue analogue to digital converter. और हम जब इसकी बात करेंगे तो ये पुलअप और एक सर्किट बनाकर ये CPU के अंदर जाता है। तो देखा जाए तो फिलहाल हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि भाई साहब ये टेम्परेचर की लाइन तो नहीं है। तो अब यहाँ टेम्परेचर को क्या देखें भाई, अगर आप ये देखोगे, अगर आप इसके अंदर इसके थर्मिस्टर की पेड़ पैड पे भी जाओगे कि देखोगे यार साथ हमें थर्मिस्टर का पैड भी मिल जाए, तो जो कि इसमें नहीं है, देखेंगे नहीं है। अगर हम देखें इसके इसके अंदर थर्मिस्टर का पैड है, नहीं है। अगर वो भी मिल जाता तो भी हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि दोस्तों ना थर्मिस्टर का प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है सर्किट का। यहाँ ट्रैकें कंप्लीट नहीं हो रही हैं, यहाँ आईसीयू को सेंस नहीं मिल रहा है, तो आपको समझना जरूरी है। तो अब आपको मैं मीडियाटेक के वीवो के फ़ोनों का सर्किट को एक्सप्लेन करता हूँ। I hope कि आप इतनी कहानी अच्छे से समझ गए हों।
अब पहले तो मुझे आपको वो सर्किट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के लिए पीछे जाना पड़ेगा, फिर बाद में हम इसको खोलेंगे ताकि हम इसको ईजिली पहचान सकें। क्योंकि मेरा, मेरा उद्देश्य आपको हर मॉडल पढ़ाना नहीं है, मेरा उद्देश्य एक सर्किट से आपको लगभग सारे मॉडल कवर करना है और उसके बाद जो अपडेट होगा वो आपको अलग मिलेगा, ठीक है। सर्किट बनते हैं। देखिए जनरली अगर आपके पास वीवो के MTK के सर्किट आए और आपको टेम्परेचर का error आए, ठीक है, तो आपने क्या करना है, आप अपनी मीडियाटेक की पावर आईसी खोलिए, आपकी MTK का पावर आईसी सिक्स थ्री जो जो हो ब्ला ब्ला ब्ला, वो फाइव सेवन हो या फाइव एट हो या फाइव नाइन हो, कुछ भी हो सकती है। तो आपने उस आईसी को खोलना है, उसका आपको एक डाटा शीट चाहिए बस, जो आप अपने किसी भी Xiaomi के डाटा से उठा सकते हैं। आपको सिर्फ ये जानना है क्योंकि जब मेरा बैटरी कनेक्टर में एक बी बैट है, एक ग्राउंड है और एक आईडी है, ठीक है। जब मेरा बैटरी कनेक्टर में जब ये तीन चीज़ें हैं तो फिर मेरा थर्म कहाँ है, तो आपको बैट थर्म ढूंढना है। जब आप इसका बैट थर्म का पॉइंट ढूंढेंगे, पैड जो हम मैं आपको बताऊंगा ढूंढ के अभी, बैट थर्म या फिर हम इसको बोलेंगे बैट ऑन, थर्म तो हम बोलते ही नहीं है यहाँ पर, तो हम बोलते हैं बैट ऑन। मैं और अच्छे से लिख देता हूं, देखिए भाई बैट ऑन। अब ये बैट ऑन का जो पैड है, अगर आपको ये पैड मिलता है तो ऑब्वियस है कि ये पैड बाहर निकलकर आपको कोई सर्किट बनाकर ये आपके एफ पी सी कनेक्टर, फिर जिसको हम फ्लैक्स प्रिंट केबल या तो हम बी टू बी कनेक्टर कहते हैं, उसके अंदर ये जाएगा। क्योंकि जनरली जितने भी जो वीवो होते हैं 90% में 100% बात नहीं करता हूँ, वो कुछ आपके जो आर टू हैं, हमें आर टू पता करना है, वो आपके या तो सब बोर्ड में होते हैं या तो फ्लैक्स केबल पे होते हैं, आपको लगा होता है। अब इसका सर्किट इतना तो आप समझ गए कि सबसे पहले आपको क्या पता करना है, बैट ऑन। खाली बैट ऑन से नहीं होगा, आपको एक और पॉइंट पता करना है जो कि उसको एक वोल्टेज मिल रहा है, ठीक है। तो फिलहाल आपने बैट ऑन पता करना है। अब अगर मैं इसको थोड़ा सा इधर कर दूं, ठीक है, अब नोटिस करना, देखिए दोस्तों होता क्या है कि ये सर्किट एक्चुअल में कैसा बनता है कि इस पॉइंट के साथ आपका एक रजिस्टर कनेक्ट होता है इस तरीके से, और ये रजिस्टर फिर आपका कनेक्टर पर जाता है, मान लो इसके जा रहा है इसमें, ठीक है। और ये जो रजिस्टर है ये एक पुल अप रजिस्टर है, इसके दूसरी ओर फिर से आपको एक पॉइंट जो कि वापस आते हुए मिलेगा। एक्चुअली वो आ नहीं रहा है, वो जा रहा है। तो ये इसका बैटॉन है और ये इसका वोल्टेज की लाइन है, जिधर 2.8 या 1.8 इस तरह से वोल्टेज इसको मिलेंगे। तो ये एक रजिस्टर लगा होगा, तो आपको ये भी चेक करना है कि रजिस्टर के दूसरी ओर वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और जब हम, अगर हम इसके सब बोर्ड की बात करेंगे, नोटिस करना, देखिए जब हम ये नीचे अपने सब बोर्ड में जाएगा तो सब बोर्ड में आपको एक रजिस्टर देखने को मिलेगा और ये रजिस्टर होगा आपका एनटीसी। तो ये हो गया आपका क्या, R2, इस तरीके से ग्राउंड, और ये इधर नीचे, उधर ऊपर तो इधर नीचे, ठीक है। और ये बीच का हो गया वैल्यू। तो कुछ इस तरीके से इसका सर्किट बनता है, जिसमें मैं अगर बात करूं, एक आईसी से एक रजिस्टर लगा और उसके साथ ये, ये देखो दोस्तों, अब इसमें ये रजिस्टर कुछ इस तरह से एक लगा के इसको यहाँ पर वापस भेज देते हैं। ये हो जाता है वोल्टेज, ये हो जाता है बैट ऑन, और ये हो जाता है आपका एनटीसी, जिसमें ये आपका सेंस रजिस्टर हो गया, ये R1 और ये R2, और यहाँ पर आपको ये R1 क्योंकि ऊपर वोल्टेज आ रहा है यहाँ पर 1.8, और ये R2 यहाँ पर आपका ये ग्राउंड, और ये वाला आपका होता है थर्मिस्टर। सो आपको वो थर्मिस्टर ढूंढना है और आपको थर्मिस्टर ढूंढते ये बस पता करना है कि भाई ऊपर से नीचे तक कनेक्टेड है कि नहीं है और उस पर वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि दोस्तों वोल्टेज का सीन ऐसा है कि चाहे तो आप पावर को रिवॉल्व करके चेंज करके वोल्टेज दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको अलग से 1.8 या 2.8 भी आप मॉडिफाई करके दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वहाँ उसको सिर्फ इस पैड को खाली अपने आप को सेंस करवाना है, उसको ये नहीं चाहिए कि ये भी आ जाए ये भी आ जाए ऐसा करके, ऐसा तो नहीं चाहिए। सो आइए हम इसको थोड़ा सा चेक करते हैं कि हमारा जो वीवो का वी फिफ्टीन प्रो है हम उसको कैसे ढूंढेंगे। देखो वीडियो लंबा हो सकता है पर छोटे वीडियो बनाने की मेरी आदत नहीं है, छोटा नॉलेज देने की मेरी आदत नहीं है, और एक कॉम्पोनेंट हटा कर या वीडियो बनाने की आदत मेरी नहीं है, इसलिए वीडियो में लंबा होगा, नॉलेजेबल होगा और आपको देखने में मज़ा आएगा। ठीक है सर, तो हमने हार्डवेयर सोल्यूशन पे जाते हैं और अब हम मैं आपको पूरा सिस्टम के हिसाब से बताता हूँ। कॉपी पेन लेके बैठ जाओ कि किस तरीके से हमारा ये होगा। सबसे पहले तो दोस्तों आप देखो कि यहाँ तो हमारा कुछ भी नहीं है चार्जर डाटा में, हमें इसका खुलना पड़ेगा बिटमैप।
और अगर आपके पास में सब बोर्ड का भी बिटमैप है तो आपकी बल्ले बल्ले है, नहीं तो आपने ऊपर से नीचे तक फिर आपने ट्रेसिंग करनी है। और अगर आपका नीचे ही प्रॉब्लम है तो आप नया सब बोर्ड, नया सब बोर्ड होता है ना परचेज करके, अब एक सब बोर्ड परचेज करके लाके उससे भी आप ट्रेस कर सकते हो और अपने पुराने सब बोर्ड में जंपर मार सकते हो। ऐसा ही होता है अभी के फाइव जी अपडेटों के पीसीबी में, जितने भी जो रेडियो ऑफ आ रहा है, एरोप्लेन मोड आ रहे हैं, वो सब बोर्ड में एक सेकंड पीसीबी परचेज करके लाके, क्योंकि मेन पीसीबी नहीं ला सकते ना, तो सेकंड पीसीबी तो ला सकते हैं ना भाई। अब आप नोटिस करो, अब इसमें करना क्या है। अब इसमें हमें सबसे पहले इसमें जाना है इसके डाटा में। अब हमें ये सबसे पहले इसके अंदर, इसकी पावर आईसी के अंदर हमें एक सप्लाई ढूंढनी है दोस्तों, और वो सप्लाई है बैट ऑन, ठीक है। तो हम इसको इनेबल कर लेंगे, शो पैड इन्फो कर लेंगे और हाइड इन्फो लेवल, ताकि हमारे बहुत अच्छे से हम इसको देख पाएँ। अब हम इसको थोड़ा जूम करेंगे और अब हम इसको बैट ऑन की सप्लाई ढूंढेंगे। उसके लिए हम चाहें तो हम एक दूसरा स्कीमेटिक खोल सकते हैं और ये पता कर सकते हैं कि हमारा बैट ऑन किधर है। सो आइए वो भी चलते हैं। तो फॉर एग्जांपल उसके लिए मैं एक Xiaomi का सेट ओपन करूंगा। अब मुझे सबसे पहले इसकी पावर आईसी पता होनी ज़रूरी है कि इसकी पावर आईसी का नाम क्या है। तो देखो, हमें इसकी पावर आईसी का नाम पता कर चल गया है, ये है six three five eight W। अब हम six three five eight W को खोलेंगे या हम इससे रिलेटेड कोई भी पावर आईसी को खोल सकते हैं, ठीक है। तो हमने देखा Redmi Note 9 में भी ये सर्किट लगा हुआ है। तो अब हमने क्या किया, अब हमने Redmi Note 9 का स्कीमेटिक ओपन किया है ताकि हम इससे डाटा निकालकर हम उसके फ़ोन के डाटा को मैच कर सकें, ठीक है। देखिए, क्योंकि वीवो के स्कीमेटिक नहीं होते हैं, मैं आपको बता दूं, वीवो, आई क्यू क्यू, ये इन सब के स्कीमेटिक नहीं होते हैं। आपको स्कीमेटिक Xiaomi के और टेक्नो और इन सारे के फ़ोनों के मिलेंगे। अब आपको इसके अंदर आपको अपने बैटरी कनेक्टर पर जाना है और बैटरी कनेक्टर पर जाने के बाद आप इसको जूम करेंगे और इसको पेस्ट करेंगे तो आपको ये बैटरी कनेक्टर मिल जाएगा, जिधर आपको, ठीक है, जिधर आपको ये टेम्परेचर का ये मिल जाएगा। जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर देखो टेम्परेचर आईडी दोनों है, ठीक है। तो ये, ये भी एक एनटीसी ही सर्किट है, टेम्परेचर को भी एनटीसी ही माना जाता है। अब इस लाइन को हम जाएंगे तो इस लाइन पे आप देखो तो ये इसका आर वन लगा है, ये पुलअप है, ये इसका सेंस है वन के और ये चौबीस के का पुलअप है, जो कि चौबीस के यहाँ होगा और कुछ पैंतीस और चालीस के बैटरी के अंदर। अब आपने यहाँ पर बैटॉन को क्लिक करना है। बैटॉन आ जाने के बाद जब हम बैटॉन को सर्च कर लेंगे तो ये हमें पता चल जाएगा, ये हमारे इस आईसी के अंदर देखिए six three five eight L बारह। अब हमारे डाटा बहुत कंप्लीट हो गया। अब हमें ये चीज़ पता चल गई कि साहब हमको खाली एल बारह चाहिए, डजेंट मैटर, बस हमें ढूंढना आना चाहिए। भाई ये वाली भी चीज़ें अपने इंस्टीट्यूट में कॉपी कर लो और इस तरीके से हंसी मजाक करवाओ, क्योंकि ये तुम्हारे को शोभा भी देता है।
हेलो, कैसा लग रहा है आप लोगों को ये काम? जितना भी आपने समझा मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना। और हेलो कहने में बहुत मज़ा आता है और कभी-कभी तो चढ़ाने के लिए भी कहता हूँ <laughs> लोगों को। खैर बट दोस्तों एक्चुअली में क्या होता है ना, अभी 98 इंस्टीट्यूट में क्या होता है ना, टीचर एकदम खुद सोया हुआ रहता है, स्टूडेंट बेचारा ऊँग रहा होता है, कुछ लिख रहा है कुछ नहीं। स्टूडेंट को हर बात पे जगाना होता है, क्योंकि स्टूडेंट खाली इस टीचर को ऐसा देखता है जैसे कोई माधुरी दीक्षित स्टेज पे नाच रही है और वो देख के चला जाता है। और वो क्या होता है ना, एक साइकोलॉजी होती है। खैर अब हम क्या बोलेंगे, अब क्या बताएं कि साइकोलॉजी क्या होती है, बट साइकोलॉजी ये होती है कि अगर हम सोच कुछ और रहे हैं और देख कुछ और रहे हैं तो हमारे को घंटा क्या समझ में आएगा। आप कितने ही अच्छा टीचर बिठा लो, वो सामने नाच नूच के चला जाएगा। इसलिए उनको पल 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 जगाने के लिए हेलो बुलाता हूँ और बहुत अच्छा भी लगता है हेलो। तो दोस्तों मैं काफ़ी एक्टिव हूँ अपने इस लाइन में और काफ़ी पुराना हूँ और मैंने अभी अपनी लाइन में इसके आगे बहुत कुछ देखा है और आई होप कि आप एक्सपीरियंस पसंद करेंगे, ठीक है हमारा। सो, मैंने जैसे बोला एल ट्वेल्व आपको चाहिए। अब आप वापस सर्किट में आएंगे अपने वी फिफ्टीन के और आप अपने वी फिफ्टीन के एल ट्वेल्व को ढूंढेंगे। पर सबसे पहले आपको ये नोज कट पॉइंट पता करना है। बिटमैप में हमेशा गलतियां होती ही रहती हैं, क्योंकि समटाइम मतलब एक बार मैंने मिस्टर रिजाल बोर्नियो के हेड ऑफ चीफ जो है सीईओ, उनसे एक बार मिला था कश्मीर में, तो उनसे पूछा था कि why there is so many mistake in bitmap. So he was said like कि we don't buy bitmap, we we don't we don't make bitmap, we actually buy bitmap from China. उन्होंने कहा कि हमने बिटमैप बनाया नहीं है, हमने खरीदा है। हाँ, बट अब उसमें अपडेट कर रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं विच इज़ मतलब फैबुलस, मैं कह सकता हूँ the world best update yet, कि उन्होंने अपने बिटमैप को काफ़ी हद तक अपडेट किया है। तो हम हमारी पावर आईसी का, ये देखिए ये हमारी पावर आईसी है, हमें जाना है एल बारह में। अब यहाँ से हम इसको एल बारह को यहाँ पर हम अपना एल बारह एल गिनेंगे। जब हम अपना एल गिनेंगे, ऑब्वियस है कि इसमें भी हमारे को कुछ पैड की वैल्यू मिल रही है, नोटिस करो, ठीक है। सो हम यहाँ पर ये एल चला गए और अब हम इसमें एल बारह में आ गए। सो ये देखो दोस्तों, ये हमको मिल गया है एल बारह, दिख गया। तो ये है आपका सोल्यूशन। एक एक फ़ोन को रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी प्रॉक्सिमिटी सेंसर के पीछे कागज़ लगाने की ज़रूरत नहीं है, बनाइए इसको बहुत ईमानदारी से। आपको एल बारह चाहिए, इससे आपको देखना है कि बाहर कौन सा रजिस्टर आपके एफ पी सी कनेक्टर से जुड़ रहा है या कहीं और कहाँ है, किधर है, क्या है। क्योंकि जब बैटरी में नहीं जा रहा है तो वो फिर एन टी सी कहीं और लगा हुआ है, सिंपल सी बात है।
और L12 के साथ में एक पुलअप सर्किट भी देखना है, जो कि एक R1 सर्किट है, एक डिवाइडर के जैसे काम कर रहा है और जो इसी से आ रहा है, जो वोल्टेज देने का काम कर रहा है, जो जनरली 2.8 देता है। सो जैसे बैट ऑन को क्लिक किया तो बैट ऑन को क्लिक करने के बाद नोटिस करो दोस्तों, एक यहाँ पर कंपोनेंट हमें मिला। तो देखो एक ऊपर कंपोनेंट है, एक नीचे कंपोनेंट है, तो कि एक वन के वाला है। अब हो सकता है इसकी वैल्यू कुछ और भी हो, मोस्ट ऑफ पर आप इसको वन के में भी लगा सकते हैं। एक वन के वाला है और एक वापस घूमकर ये किस में चला जाएगा, पावर में। तो जो घूमकर पावर में जाएगा वो वोल्टेज वाला है, और जो कहाँ जाएगा सब बोर्ड में, वो आपका आउटपुट है। ठीक है, तो इसमें देखेंगे तो ये देखो, ये वाला आपका कहाँ चला गया, सब बोर्ड में, अब सॉरी मेन पावर में, और ये वाला आपका चला गया इधर। तो पहले मैं आपको ये वाला दिखाऊंगा, नोटिस करना फिर से, ये वाला जो है ये तो आ ही रहा था, और ये ऊपर वाला जो रजिस्टर है जब हम इसके दूसरी ओर टच करेंगे तो ये वापस घूम के इधर चला गया, जो कि ये पैड वैल्यू बना रहा है आपकी। देखो B B B I F two eight का मतलब ये होता है, ये एक 2.8 वोल्टेज की सप्लाई है जो कि फ़ोन के ऑन, क्योंकि फ़ोन के चार्जर लगने पर बन जानी चाहिए। और ये सप्लाई बेसिकली ये देखिए, यही सप्लाई यहाँ पर दो रजिस्टर में दी जा रही है। अब देखो यहाँ पर ये कैपेसिटर है दोस्तों, ये रजिस्टर नहीं है। तो कहने का मतलब है अगर ये वाला ट्रैक, ये वाला ट्रैक इधर कुछ भी वोल्टेज नहीं दे रहा है तो आपको टेम्परेचर तो आएगा ही, क्योंकि डिवाइडर पूरा बना है, सब बोर्ड बदल दिया, सब कुछ ओके है, ये वो, बट आपका वोल्टेज किधर है? देयर इज नो वोल्टेज, क्योंकि यहाँ ट्रैकों से मतलब नहीं है उसको, उसको ये वाले ट्रैक से जो अंदर जा रहा है, वो जो भी अंदर पैड पे है उधर उसको एक सेंस वोल्टेज चाहिए, क्योंकि उसको कि हेलो कैसे हो इससे फर्क नहीं पड़ता, बोलता भैया मुझे वोल्टेज दे दो मेरा काम हो जाएगा। क्लियर है? तो आया समझ? <laughs> तो सिंपल है। तो ये ऊपर ये हो गया आपका, ये रजिस्टर को आप जंपर नहीं मार सकते साहब, क्यों? क्योंकि ये रजिस्टर एक और आईसी से कनेक्टेड है, इसको आप जंपर नहीं मार सकते। इसको तो आपने यहाँ से उठाकर एक टेन के का रजिस्टर लगा के वन पॉइंट एट, टू पॉइंट एट दे सकते हो, कहीं और से चल जाएगा, बट ये यहीं से बनाओ तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरा, अब ये वाले रजिस्टर को आप बिल्कुल जंपर मार सकते हो, इसका कोई सीन नहीं है, आप मार सकते हो इसको जंपर। तो ये वाले रजिस्टर या जंपर मत भी मारो, मैं तो जंपर मारने के लिए कभी नहीं कहता, क्योंकि मैं तो आईफोन में भी काम करता हूँ, मैं जानता हूँ कॉम्पोनेंट की क्या वैल्यू है। अब इसके बाद ये कॉम्पोनेंट जा रहा है, देखेंगे फिर से, ये ये जा रहा है इधर, यहाँ ये दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसकी नंबर गिनना है। तो ये मैंने नंबर गिना यहाँ से, तो यहाँ से ये इसका नंबर बनता है एक, गिन लेते हैं अपन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अब आपको इसका सब बोर्ड भी अगर है तो ओपन करना है और सेम वापस यहाँ से इसका नीचे से ग्यारह नंबर जाना है। एक दो गिन लेते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, और ये आपको मिल गया आपका एन आर टू। हेलो, ये आपको मिल गया आपका are to. आपको ये चेक करना है कि ये कंपोनेंट सही है ख़राब है ये करके। अब देखो यहाँ पर अगर मैं इसका सब बोर्ड ओपन करूँ वीवो का, हम देख लेते हैं, देखिए तो इस तरीके से इसके कंपोनेंट ढूंढे जा सकते हैं, ठीक है। ये I hope कि आपको समझ में आया हो। ये देखिए तो यहाँ पर एक कंपोनेंट है जो कि कॉइल जैसा दिख रहा है, पर वो कॉइल नहीं है, वो थर्मिस्टर है। अब हो सकता है, और आप इसको चेक करके मुझे कमेंट करके बताओ कितना सही है कितना नहीं है, ये सारी चीज़ें। हालांकि मैंने आपको सर्किट पूरी बताई है और इसमें आप देखो तो सब बोर्ड में ऐसा ऐसा कुछ भी नॉलेज या कुछ भी ज्ञान नहीं देते हैं। तो दोस्तों जनरली कुछ इस तरीके से सर्किट हमारे काम करते हैं हमारे बोर्ड में, और हमें सिर्फ ये नहीं पता होता, हम तो सिर्फ यूट्यूब में एक एक मोबाइल का सोल्यूशन देखते हैं। यूट्यूब में एक एक मोबाइल का सोल्यूशन देखने से कुछ नहीं होगा, आपको प्रॉपर समझना पड़ेगा। जो इंस्टीट्यूट आ रहे हैं, जो बच्चे अपनी शॉप बंद करके वो बाद में जाके अच्छा काम कर रहे हैं, तो वो ऐसे ही गधे नहीं हैं, वो बेवकूफ़ नहीं है, वो प्रोफेशनल प्रोफेशनलिज्म को समझ रहे हैं और वो ये सोचते हैं कि भाई मुझे अब स्पीड करनी है। अब जैसे आपने देखा ना कि जब आपके ई की स्पीड कम है, आपके यू एफ एस में जेटेक की स्पीड कम है, तो मिपी बॉक्स आया, उसने gear two, gear three, gear five लगा दिया तो इसकी स्पीड बढ़ गई। सो वैसे ही अपनी स्पीड को भी बढ़ाना है तो AsiaTelecom को ज्वाइन कर सकते हो। अब AsiaTelecom इस इतने सर्किट में मैं आपको अपने बारे में थोड़ा बता सकता हूँ। I hope कि आप इसको थोड़ा सा इंजॉय करेंगे और आपको सुनने में अच्छा लगेगा। दोस्तों AsiaTelecom में सबसे पहले तो आप आएंगे, आपको जितने भी दिन का कोर्स होगा ये एक मिनिमम बारह तेरह घंटे का पूरा पीरियड सेक्शंस होता है, जिसमें हार्डवेयर सबसे ज़्यादा होता है। फिर सॉफ्टवेयर के मात्र आपको तीन दिन जिसमें बेसिक आपका क्लियर होता है, और वो भी आपका बारह बारह दस दस घंटे का, और उसके बाद फिर आपकी एम और यू एफ आई जो कि हमारे एक प्रभावशाली टीचर मिलन सर के थ्रू आपको दी जाएगी। इसके अलावा अगर मैं आपको यहाँ बात करूँ हार्डवेयर के अंदर सबसे पहले इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मैं हमेशा तीन चीज़ों के बारे में बात करता हूँ कि सिर्फ आपके सामने एक को एक एक कंपोनेंट, बस कैपेसिटर आपका जितना भी शॉर्ट वाला कैपेसिटर है वो ढूंढ के आपके फ़ोन चालू कर दूं, या आपके खाली एक निकला हुआ रजिस्टर को जंपर मार, तो ये मेरे को लगता है कि इससे अच्छा मैं ये करूं कि आपको पहले हैंड स्किल आपको दूं, क्योंकि जब तक आपकी हैंड स्किल नहीं बनेगी, जब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि मुझसे CPU उठ रहा है नहीं उठ रहा है, तब तक CPU के पैड का पता कर कर बेवकूफ़ी है, कोई मतलब नहीं है। जनरली क्या होता है, अभी के जित-, जो इंस्टीट्यूट है वो ज़्यादा थ्योरी पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, इसलिए आते साथ बच्चों को दो तीन दिन तो मतलब इलेक्ट्रॉनिक और पता नहीं क्या इलेक्ट्रॉनिक के नाम पे एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा रहे हैं, कुछ पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं, जो कि अपना वेस्ट ऑफ टाइम है, क्योंकि उनको अपने दिन कवर करने होते हैं। हम ऐसा बिल्कुल नहीं करते, हमें कोर लैंग्वेज पढ़ाते हैं, हम ज़्यादा टाइम अपना बच्चों को CPU करवाने में लगाते हैं, हैंड स्किल करवाने में लगाते हैं। पहले दिन ही हम MMC पाँच बार परफेक्ट तरीके से रिवॉल्व कराते हैं, भले ही उसने ज़िंदगी में SMD ना पकड़ी हो। दूसरे दिन हम उनसे डुअल डे करके CPU और जो भी 4G और 5G CPU वो रिवॉल्व करवाते हैं, ताकि वो भी यूनिवर्सल से, वो भी एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार, ताकि उनका हैंड स्किल बने और वो परफेक्ट तरीके से करते हैं, क्योंकि स्किल ही हम इस तरह से देते हैं। और तीसरे दिन हम उनसे लाइव 4G power IC को निकलवा के लगाते हैं, एक नहीं दो नहीं तीन, कम से कम तीन या चार बार, जिसमें हम उनके साथ फिर डाटा शीट भी शेयर करते हैं, आईसी को कैसे पढ़े, CPU को कैसे पढ़े। अब इसी तरह के मैंने आया, नंबर कैसे पढ़ा, तो ये नंबर अभी CPU का आएगा, ये देखिए, तो ये CPU का जो नंबर आएगा, ये पूरा CPU और MMC के पैड को किस तरह से पढ़ें, तो ये बहुत टेक्निकली और प्रैक्टिकली डिटेलिंग आपके साथ शेयर की जाती है। बहुत सारी चीज़ें हम देते हैं स्टूडेंट को, बट ये सारी चीज़ें आप क्लासेस में आएंगे तो आपको और बेहतर पता चलेगा। उसके बाद चौथा दिन हमारा CPU डे होता है, जिसमें हम कोई थ्योरी फ्योरी नहीं करते हैं, हो गया अब किनारे करो थ्योरी और सिर्फ अब प्रैक्टिकल CPU बनाएंगे, CPU बनाएंगे, तो CPU बनाते हैं। <laughs> सो, उस दिन हम चौथे दिन CPU बनाते हैं और CPU बनाकर हम बच्चों को सबसे पहले एक कॉन्फिडेंस देते हैं कि अभी आप अपने बोर्ड के अंदर आप CPU, MMC, power सब निकाल के लगा रहे हैं। इसका मतलब है कि आप अपने हाथों से आप कोई फ़ोन डेड करते भी हैं तो आप उसको फिर से ऑन कर सकते हैं, क्योंकि एक स्वाभाविक है। क्योंकि दोस्तों एक MBBS किया हुआ डॉक्टर, ये तो छोटे मोटी काम है हमारा, हम तो ले लें, पर एक MBBS किया हुआ डॉक्टर भी जब तक जाकर एक दो तीन साल अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करेगा तो वो भी आ-, अच्छे आदमी को भी मोटा कर सकता है। वैसे ही टेक्नीशियनों से स्वाभाविक ये काम होता है, पर अगर होता है या तो हम उसको ज़िंदा करने का भी हमारे को हुनर होना चाहिए। तो वो पहले हुनर देते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि फ़ोन आ रहे हैं, लेट रहे हैं, बस आगे जा रहे हैं ये करके। जो भी काम होता है इंस्टीट्यूट के अंदर वो पूरा लाइव होता है, लाइव बोर्ड में होता है और घिसे हुए या घिसे पिटे मोबाइलों को दिया नहीं जाता है, ये सारी चीज़ें। चौथे दिन से हम उनको बी बैट, मतलब सबसे पहले बैटरी करेक्टर की क्लास से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि सब कुछ जुड़ा हुआ है बैटरी करेक्टर से, जिसमें हम फोर जी फाइव जी सारा चीज़ इंक्लूडेड करते हैं। वो भले ही जितनी भी सेंस लाइनें हो, वो उसके साथ आपकी प्लस माइनस या आपकी आईडी और उसके अलावा क्या-क्या बैटरी करेक्टर के साथ जुड़ा हुआ है, डीसी टू डीसी सब सब कुछ आपके साथ रिवील करते हैं। डीसी टू डीसी ऐसी कैसे पहचाने, किसी भी फ़ोन में बिना स्कीमेटिक से कैसे पता करें बीपीएच किधर, तो ये सारी चीज़ें कोशिश ये करते हैं कि ज़्यादातर स्कीमेटिक का यूज़ ना करके बच्चों को वैसा जानकारी दें कि विदाउट स्कीमेटिक आए, और स्कीमेटिक तो रीड करना उनको आएगा ही, ऑब्वियस है। फिर इसके बाद हम ऑडियो सेक्शन जो कि एक एडवांस लेवल का है जिसमें हम CPU तक पढ़ाते हैं। ऑडियो सेक्शन दोस्तों एक 100% रिपेयरिंग सेक्शन है क्योंकि वो लिमिटेड लाइनों के साथ बना होता है। उनका ऐसा नहीं है कि हर कोई तीसरी लाइन यहाँ से आ रही है, कोई वाईफाई, कोई तो ऐसा कोई सीन नहीं है। इसलिए लिमिटेड लाइनों को अगर हम समझेंगे तो हमारा ऑडियो हमेशा बनता है और हर वक्त बनेगा, ऑब्वियस उसमें कभी दिक्कत जाती नहीं है। और भले वो कितनी भी ऑडियो आईसी हो, स्मार्ट पी हो या कोई सा भी पी हो। उसके अलावा फिर हम बात करते हैं, फिर हमारा डिस्प्ले सेक्शन जाता है। ऑडियो के बाद में डिस्प्ले सेक्शन में हम सबसे पहले ग्राफिक्स का डे रखते हैं। हम ऐसा नहीं है दोस्तों लाइट ग्राफिक्स और सब कुछ एक साथ पढ़ाने की कोशिश करेंगे। हम पहले डिस्प्ले में ग्राफिक्स सेक्शन है, पूरा CPU का ट्रेस करवाते हैं हर एक स्टूडेंट से। अगर आप स्टूडेंट हो ना तो आपसे हम वो डिस्प्ले आईसी के प्लस फाइव माइनस फाइव पहले आपके मोबाइल से बनवाएंगे, क्योंकि जब तक आप वो बनाओगे नहीं ना आपको खुद नहीं पता चलेगा मैंने किया क्या है। वो मॉडिफिकेशन की बात करें या उसके अगले दिन लाइट मॉडिफिकेशन की बात करें या उसके अगले दिन हम बात करें हमारे कनेक्टर्स आ गए, जितने भी कनेक्टर्स हैं, हाइब्रिड सिम कार्ड कनेक्टर है, टाइप सी हो गया, आ, किस तरह से माइक को और बहुत बेहतर तरीके से निकाला जा सेम मूड में, ये हम बहुत प्रैक्टिकली बताते हैं और साथ में करवाते भी हैं। सिर्फ ये नहीं कि एक अच्छे एक टीचर ने आके कर दिया और आपने ताली बजा दी, आपके लिए हम खड़े होकर ताली बजाएंगे क्योंकि आप वहाँ करके जाएंगे। यही है asiatelecom और इसलिए वो 12-13 घंटे दे रहा है अपने, क्योंकि आप थ्योरी कितना ही पढ़ा लोगे प्रैक्टिकल तो देना ही है ना। और प्रैक्टिकल फिर आप घिसे हुए बोर्ड में कर रहे हो और आपके टीचर है ही नहीं आपके प्रैक्टिकल के सामने, तो वो उस प्रैक्टिकल का मतलब नहीं है। फिर उसके बाद में टच सेक्शन होता है, वाईफाई सेक्शन होता है, सारे सेक्शन इंक्लूडेड होते हैं। उस सेक्शन के बाद फिर वापस चार्जिंग की कोड क्लासेस आती है जिसके अंदर मैं डबल बी क्यू मतलब डबल चार्जिंग आईसी के आपको पूरा सर्किट एक्सप्लेन करता हूँ। फिर से वही शाम को आप जाकर प्रैक्टिकल अटेंड करते हैं, फिर से उसको ट्रेस करते हैं ताकि आपकी चार्जिंग के आप आपने आइडेंटिफाई आपने आइडेंटिफिकेशन भी किया, आपने ट्रेसिंग भी किया, ये सब करके। चार्जिंग के बाद में फिर हमारे सॉफ्टवेयर चालू होता है, तो डे वन उसके साथ फिर हमारा एक नेटवर्क क्लास चालू होती है। नेटवर्क क्लास को भी हम बहुत डिटेलिंग के साथ पढ़ाते हैं और उसमें हम एक्सपर्टी रखते हैं। और साथ में डेड क्लास आपको इस तरह की देगी कि आप आपको वो जो आप स्टूडेंट की सुनते हैं ना कि सर मैं पाँच मिनट में डायग्नोस कर सकता हूँ वाकई में, पर कोई सिर्फ बूट सीक्वेंस से नहीं है। बूट सीक्वेंस तो बहुत नॉर्मल है, उससे तो आप बता ही दोगे कि पावर ओके है कि CPU नहीं है, नहीं, क्योंकि वो 50% ही माना जाता है। आप अपने हर एक कंपोनेंट को पहचानोगे, आप सर्किट के हिसाब से बनाओगे, विदाउट सर्किट के हिसाब से बनाओगे और बहुत सही तरीके से आप आइडेंटिफाई कर लोगे कब CPU ही काम करना है, कब मुझे एमएमसी उठाना है या कब मुझे पावर बदलना है या कौन सा एलडीओ किधर चेक करना है। फिर इसके बाद में सॉर्टिंग की क्लास आती है जिसके अंदर हम आपके जितने भी सेट है उन सबकी फ़ोनों की आपसे सॉर्टिंग निकलवाते हैं। दो सॉर्टिंग हम निकालेंगे, वही तरीके आपको अपने बोर्ड में हमारे सामने अप्लाई करना है, जिससे नहीं होता उसके साथ बैठ के अप्लाई करते हैं ताकि क्लियरेंस हो जाए। फिर उसके बाद सॉफ्टवेयर की क्लासेस आती है। सॉफ्टवेयर की क्लासेस के बाद हम जिसमें हम आपको बेसिक आपको सॉफ्टवेयर चलाना, आपको ड्राइवर लेटेस्ट आपके बेसिकली लैपटॉप में आपको सिखाते हैं। उसके बाद फिर एमएमसी क्लास आती है जिसमें हम पहले एमएमसी फिर जेटेक से यूएफएस सिखाते हैं और उसके भी पहले हार्डवेयर में हम आपको डुअल डेकर चालू करा देते हैं, जिससे हमारे बच्चों को डुअल डेकर की रैम रिबॉल करना, रैम के बॉल भरना, ये सारी चीज़ें बहुत क्लियर आ जाए। तो बेसिकली एक CPU MASTER COURSE है। और दोस्तों खास तौर पे इस बार मैं फिर से करने जा रहा हूँ CPU कंपटीशन। आप लोग बने रहिएगा asiatelecom के साथ और, और प्रार्थना कीजिए कि भाई हमारा CPU कंपटीशन ज़बरदस्त जाए। इस बार, इस बार हमारे 28 अट-, सितंबर की जो बैच है उनका CPU कंपटीशन की डेट मैं 1 तारीख को डिसाइड करूंगा। और ये बच्चे बिल्कुल फ्रेशर हैं, इन्होंने CPU कभी लगाया नहीं है। कंपटीशन में इनको बिठाने से पहले इनसे जम के कम से कम 4 या 5 बार CPU लगवाना पड़ेगा, तब जाके ये कंपटीशन के लायक बनेंगे। और इस कंपटीशन के विजेता को एक माइक्रोस्कोप मिलेगा, वो भी asiatelecom की तरफ से, जो हम हमेशा देते हैं, हर समय देते हैं। और उसके साथ लाभ आखिरी में एक क्रिकेट मैच, क्योंकि हमारे साथ हमारे स्टूडेंट के साथ फन भी होना चाहिए, क्योंकि मैनेजमेंट का यही तरीका है कि आप पढ़ा भी हो और मज़े भी हो और खेले भी हो और बढ़िया तरीके से। और फिर हमारी 20 तारीख को विदाई मतलब फेयरवेल होता है, जिसके अंदर मेरे कुछ सर्किट में आपको पढ़ाता हूँ, CPU पढ़ाता हूँ, पूरी CPU क्वालकॉम हो गया या मीडियाटेक हो गया, एक एक पैड लेवल की CPU में आपको पढ़ाऊँगा। CPU के अंदर कौन सा पैड, CPU को अगर पोर्ट ना बने तो कौन सा C-, आ, CPU में क्या-क्या चेक करना है, और अगर पोर्ट बने तो CPU में क्या-क्या चेक करना है, डिस्प्ले ना आए तो CPU में क्या चेक करना है, और अगर आपका नो बेसबैंड आ रहा है तो CPU के अंदर क्या चेक करना है। तो बेसिकली सेक्शन वाइज भी अगर आपके फॉल्ट आ रहे हैं, रैम की रीडिंग आ रही है तो CPU के अंदर क्या चेक करना है, तो ये मैं आपको CPU वाइज पढ़ाऊंगा। ये मेरा आखिरी का दिन होगा। इस तरह का कुछ हमारा सिलेबस है। सो आई होप कि आपने ये सारी चीज़ें समझी हो। थैंक यू वेरी मच। मौका दीजिए एक बार इंडिया के सभी लोग कहते हैं कि सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट asiatelecom, 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस लोगों को अपनी लाइफ बनाने का। एक बात ध्यान रखना, यहाँ से जाने के बाद मेरा आईफोन का अपडेटेड कोर्स भी फ्री लेके जाना, मेरा 5G अपडेटेड कोर्स भी फ्री लेके जाना, उसके साथ मेरे को भी लेके जाना। मैं आपको पल पल अपडेट करूँगा और आप 2026, 2027, 2028 में भी आप आओगे, आना तो पड़ेगा क्योंकि अपडेट होने के लिए आपको बार बार मिलना पड़ेगा। तो जिस तरीके से हम आपके लिए मेहनत करते हैं, आप लोग भी उतनी मेहनत कीजिए अपने लिए, खुद के लिए, और इस देश को आगे बढ़ाइए। सो जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू गाइस। चिल मारो यार। दोस्तों अगर आपको मुझसे पढ़ना है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं seven triple zero seven three double one nine two, क्योंकि मेरे पास है 10 साल का एक सिर्फ टीचिंग का एक्सपीरियंस, जिससे मैं आपको दे सकता हूँ बेहतर क्वालिटी की टीचिंग और आपको टेक्निक।
तो हमारे साथ है 28 अगस्त की बैच। आज कौन सा दिन है हमारा? तीसरा। तीसरा दिन। तीसरा दिन मतलब पावर। किस किसने डन किया? पावर डन सबने? तो भाई साढ़े दस बज रही है और हम क्या करके उठे हैं अभी? CPU माउंट रिबाउंड किस किसने करा है? सबने किया है? तो चलिए thank you and all the best.
कौन है सीपीयू मास्टर? बोलो मैं हूं।
कौन कौन है सीपी मास्टर? कौन कौन है सीपी मास्टर? कौन कौन है सीपी मास्टर? All the best.
इनसे बात करना चाहूँगा।
सर मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, मेरा नाम है बापन खांदेकर और मैं इधर 28 जून के बैच को ज्वाइन किया था। आज तो आज मेरे को बहुत अच्छा गिफ्ट मिला है कि मैं इधर एंड्रॉयड का कोर्स करने आया था, मेरे को आईफोन का कोर्स भी AsiaTelecom की तरफ से गिफ्ट में मिला है। तो AsiaTelecom को मेरी तरफ से धन्यवाद और देव सर को भी मेरी तरफ से धन्यवाद। Thank you AsiaTelecom.
तो मैं चलो मैं एक चीज और
इंस्टीट्यूट की तरफ से, AsiaTelecom की तरफ से आईफोन मास्टर सर्किट, सर्किट कोर्स और 5G अपग्रेड भी हमें गिफ्ट में दिया गया।
ये जो गिफ्ट मिला है हमें AsiaTelecom की तरफ से, एंड्रॉयड और आईफोन का, जो लर्निंग ऐप है जो हमें आने वाले वक्त में इसके, इसके लिए सिखाएगा।
ओके। हाँ। सिखाएगा।
तो ये मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ AsiaTelecom का और एमडी सर का और देव सर का।
चलिए ठीक है।
मेरा नाम सावन है, मैं छत्तीसगढ़ से हूँ।
ओके।
मेरे हाथ में जैसे आप देख रहे हो ये आईफोन का गिफ्ट है, जो आईफोन का कोर्स है गिफ्ट मिला मेरे को।
मैं करने एंड्रॉइड आया था।
एंड्रॉइड का आया था और मेरे को आईफोन का कोर्स गिफ्ट मिल गया और अभी साथ में 5G सर्किट के साथ।
देख रहे हो कि इसमें आईफोन प्लस 5G का कोर्स है, जो कि हम, हमने पहले दिन आया था तो एंड्रॉइड सीखने ही आए थे, लेकिन यहाँ में आईफोन का कोर्स है वो भी गिफ्ट है सर।
ओके।
तो मैं थैंक यू करना चाहता हूँ AsiaTelecom और थैंक यू करना चाहता हूँ देव सर।
महाराष्ट्र से हूँ।
ओके।
अ, हम इधर एंड्रॉइड का सीखने आए थे सब मोबाइल रिपेयरिंग, और देव सर ने और AsiaTelecom ने हमें उसके साथ आईफोन का भी कोर्स गिफ्ट दिया है।
ओके। ओके।
वेस्ट बंगाल से हूँ सर। सर मैं यहाँ एंड्रॉइड का कोर्स सीखने आया, आया था।
ओके।
अ, देव सर ने और AsiaTelecom ने इधर मुझे आईफोन 5G का कोर्स गिफ्ट दिया है, इसलिए मैं AsiaTelecom और देव सर को धन्यवाद करना चाहता हूँ।
फ्री में गिफ्ट मिला है मुझे आईफोन का कोर्स मिलने के लिए और thank you sir, thank you AsiaTelecom, MD sir का बहुत बहुत बड़े धन्यवाद। एक क्लिपिंग हो जाए सर के लिए, बहुत शुक्रिया आपने।
टेलीकॉम मतलब AsiaTelecom मतलब AsiaTelecom.
इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या? बाकी में है या नहीं है? कौन कौन आउटपुट लेके जा रहा है और कौन कौन काम करने वाला है?
अपनी दुकान का काम दूसरों को दे रहे हैं क्योंकि आपसे आईसी लेवल का काम नहीं आता और, और आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए पर वह भी नहीं सीख पाए और ना ही यूट्यूब में सोल्यूशन देखने का फायदा मिल रहा है। तो आज ही ज्वाइन करो देश का सबसे बड़ा chip level mobile institute AsiaTelecom, जो आपको देगा आपके काम की गारंटी। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, 3 दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में CPU करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ Hostel Mess की सुविधा फ्री है। हम बनाएँगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है।
AsiaTelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में 7 घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास।
यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से एडवांस सिखाया जाता है, जिसमें हार्डवेयर ईएमसी सॉफ्टवेयर हैं। AsiaTelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में सात घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास। यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से।
सो हाँ दोस्तों, मैं Devratn Agrawal asiatelecom को फाउंडर। अगर आपको पढ़ना है एक ऐसी मोबाइल रिपेयरिंग एक गुरुकुल से जहां पे डिसिप्लिन हो, जहां पे आपको गारंटी मिले, जहां पे आप तीसरे चौथे दिन में आपने CPU एमएमसी पावर सब लगा कर बैठ गए हो, ताकि उसके बाद थ्योरी का मजा आए और थ्योरी के साथ भी आप डेली CPU लगाएं ताकि आपको आपका हैंड स्किल बना रहे, क्योंकि हैंड स्किल नहीं होगा तो CPU के पैड जान के भी कोई मतलब नहीं निकलेगा। और जहां पे आपको डीप लेवल की थ्योरी मिले, जहां पे आपको वो सर्किट वो सोल्यूशन मिले जो आपको मार्केट में भी नहीं है, और सॉफ्टवेयर बेसिक सॉफ्टवेयर से आपको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर का ज्ञान मिले, और उसके अलावा मिले आपको ईएमसी जिसमें यूएफआई पढ़ाया जाए, और जेटेक जिसमें आपको लेटेस्ट जो आईसी है, जो CPU चेंज सब कुछ आपको अगर रिजल्ट चाहिए तो आप हमारे को ज्वाइन कर सकते हैं AsiaTelecom. अगर आपको CPU मास्टर बनना है तो ज्वाइन करो मेरी इस महीने की 28 तारीख की क्लास, 25 तारीख तक आपको पहुंचना है यहाँ पर, तो आज ही कॉल करो, ये मौका ना चूकने दो। और दोस्तों अगर आपको मुझसे पढ़ना है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं seven triple zero seven three double one nine two, क्योंकि मेरे पास है 10 साल का एक सिर्फ टीचिंग का एक्सपीरियंस जिससे मैं आपको दे सकता हूँ बेहतर क्वालिटी की टीचिंग और आपको टेक्निक।